सोनभद्र के राबर्ट्सगंज कोतवाली इलाके के मधुपुर गांव में पुलिस को आज बड़ी कामयाबी हाथ लगी। पुलिस ने देशी शराब बनाने और पड़ोस के राज्यों में बेचने वाले गिरोह का भंडाफोड़ किया है। इस गिरोह के दो सदस्यों को गिरफ्तार किया गया है। इनके पास से 26 कार्टून में 1170 शीशी नकली देसी शराब, सरकारी रैपर और बारकोड लगा हुआ बरामद किया। साथ ही 1000 बारकोड और रैपर लगी हुई खाली शीशी, 900 barcode hologram wrapper batch number अंकित करने के लिए स्टाम्प पेपर, साथ ही एक इंडिगो कार बरामद की है। सोनभद्र जिले में नशे के कारोबार पर अंकुश लगाने के लिए पुलिस के द्वारा चलाए जा रहे अभियान के तहत राबर्ट्सगंज कोतवाली पुलिस को बड़ी कामयाबी हाथ लगी। पुलिस ने नकली देशी शराब बनाने वाले और पास के राज्यों में बेचने वाले गिरोह का भंडाफोड़ किया है। इसमें दो अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया है, जबकि तीन अभियुक्त अभी भी गिरफ्त से बाहर हैं। इन आरोपियों के पास से 26 कार्टून 1170 शीशी नकली देसी शराब, सरकारी रैपर और बारकोड लगा हुआ बरामद हुआ, जबकि 1000 बारकोड और रैपर लगी हुई खाली शीशी बरामद हुई। इतना ही नहीं, 900 बारकोड और होलोग्राम रैपर 22 नंबर अंकित करने के लिए स्टाम्प पेपर और इंडिका कार भी बरामद हुई। एएसपी ने बताया कि गिरोह में अन्य जनपद के लोग भी शामिल हैं, जिसके लिए पुलिस कार्य कर रही है।
विगत 10-15 दिन से ये सूचना मिल रही थी कि मधुपुर और सुप्रीत क्षेत्र में एक गिरोह सक्रिय है जो नकली शराब बना करके और सरकारी नकली होलोग्राम लगा करके, स्टिकर लगा करके उसको पड़ोस के जनपदों में और बिहार प्रांत में इंडिगो कार से ले जा करके बेच रहा है, परिवहन कर रहा है। इस सूचना पर पुलिस अधीक्षक सोनभद्र महोदय के द्वारा एक टीम सुकृत चौकी और स्वाट टीम को मिला करके गठित की गई थी, जिसके द्वारा कल 14/11/18 को सैनिक ढाबा के पास असरफी के मकान में घेरेबंदी करके गिरफ्तारी दो लोगों की की गई और 26 कार्टून में करीब 1170 लीटर कच्ची शराब, देसी शराब और नकली होलोग्राम, रैपर, शीशी, ये सारी चीज़ें बरामद की गई। अभी तक 4 लोगों की गिरफ्तारी नहीं हो पाई है, उसके बारे में टीम लगाई गई है, शीघ्र उनकी गिरफ्तारी कर ली जाएगी।
तो ये बड़ा सिंडिकेट होने की संभावना।
हाँ, उस बारे में जांच की जा रही है, गहनता से जांच करके।
ये माल सर कहाँ आ रहा था, कहाँ लेके जा रहे थे ये माल?
अब बिहार में बेचते थे ये लोग, बताया कि बिहार में बेचते थे, चंदौली में बेचते थे, बिहार में।
तो टीम के लिए कोई पुरस्कार वगैरह की घोषणा?
हाँ, इनको पुरस्कृत किया जाएगा।